Khandwa में एक परिवार की बेटी के साथ शादी का झांसा देकर दुष्कर्म करने का मामला सामने आया है। यहाँ युवक ने पहले तो युवती को प्रेम जाल में फंसाया, फिर उसके साथ संबंध बनाए और शादी का झांसा देकर और रुपये ऐंठकर फरार हो गया, जिसके बाद पुलिस ने अब कार्यवाही करते हुए महाराष्ट्र से युवक को गिरफ्तार कर लिया है। देखिए हमारी यह खास रिपोर्ट।
दरअसल पूरा मामला खंडवा के मोघट थाना क्षेत्र का है, जहां युवती ने पुलिस से शिकायत की थी कि आरोपी युवक ने उसे प्रेम जाल में फंसाया और फिर शादी का झांसा देकर उसके साथ दुष्कर्म किया। पुलिस ने मामले की गंभीरता को देखते हुए आरोपी नवाजिश अली के खिलाफ दुष्कर्म का केस दर्ज कर उसकी तलाश शुरू कर दी है। वहीं पुलिस ने छानबीन में आरोपी को महाराष्ट्र से गिरफ्तार भी कर लिया है।
थाना मोघट क्षेत्र का मामला है। आज से करीब 8 दिन पूर्व जो है एक पीड़िता द्वारा नवाजिश पिता अब्बास अली निवासी जालौन खास उत्तर प्रदेश के विरुद्ध रिपोर्ट दर्ज कराई थी कि उसके साथ में जो है शादी का झांसा देकर दुष्कर्म की घटना कारित की गई है। चूँकि घटना महिला संबंधित काफ़ी गंभीर होने से वरिष्ठ अधिकारी के निर्देश से तत्काल जो है आरोपी की तलाश की जा रही थी और महाराष्ट्र मुंबई पुलिस की सहायता से कल जो है आरोपी नवाजिश पिता अब्बास अली जो जालौन का रहने वाला है उसको जो है गिरफ्तार कर लिया है और आज माननीय न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत किया गया है, जहां से आरोपी को जो है जेल भेज दिया गया है। युवती की शिकायत यही थी कि उसके साथ शादी के झांसा देकर दुष्कर्म किया और उससे पैसे भी जो है उसके द्वारा ऐंठ लिए गए हैं, करीब 70,000 रुपये।
वहीं महाराष्ट्र पुलिस की मदद से आरोपी को पुलिस ने गिरफ्तार किया है, जहां आरोपी के ऊपर मोघट थाना में अनेक धाराओं में प्रकरण दर्ज थे। वहीं पुलिस ने अब आरोपी को न्यायालय में भी पेश कर दिया है। Bureau report, MP news, Khandwa.